गर्मी स्टार्ट हो गई है, इस समय बाज़ार में फालसे बिकना शुरू हो गए हैं। तो ये हम करीब डेढ़ दो सौ ग्राम के करीब ये मेरे फालसे हैं, इनको हम लाए थे बाज़ार से। फिर इसको हमने अच्छी तरह से धुल लिया है और इसका आज हम शरबत बनाएँगे। धुलने के बाद अगर आप चाहें तो इसको पानी में भिगो के हाथ से भी मसल करके शरबत बना सकते हैं और आप चाहें तो मिक्सर से भी बना सकते हैं। मिक्सर में भी बहुत अच्छे से फालसे का शरबत बन जाता है और जिस प्रकार से हम बता रहे हैं, अगर उस प्रकार से आप बनाएँगे तो बीजे भी नहीं पिसेंगे। इसके लिए हमने एक मिक्सर जार ले लिया है और मिक्सर जार में हमको खाली दो ग्लास जो है फालसे का शरबत बनाना है। तो एक ग्लास पानी अभी हमने डाल दिया है और इसमें जो है आप स्वाद के अनुसार चीनी डाल दीजिए। हम लोग बहुत ज़्यादा मीठा नहीं पीते, इसलिए चीनी हम बस दो चम्मच ही हम डालेंगे। दो ग्लास हम बनाएँगे तो उसमें बस दो ग्लास चीनी, दो चम्मच चीनी डालेंगे। दो ग्लास में दो चम्मच चीनी डालेंगे और चीनी को ढककर अच्छी तरह से बंद कर देंगे और उसके बाद मिक्सर को दो मिनट के लिए चला लेंगे, जिससे चीनी हमारी पानी में देखिए अच्छी तरह से घुल गई है। इस तरह से अगर हम बनाते हैं फालसे तो बहुत ही टेस्टी फालसे का शरबत हमारा बन कर के तैयार होता है। अब ये फालसे जो है, इन फालसे को भी हम इसी पानी में डाल देंगे और ढक्कन बंद करके मिक्सर को चलाएँगे। तो धीरे धीरे चलाएँगे, इससे इसके बीजे जो हैं देखिए, इसमें अंदर छोटे छोटे महीन महीन बीजे होते हैं। अगर एक मिनट के लिए हम चलाएँगे और बंद करेंगे, चलाएँगे और बंद करेंगे मिक्सर को तो हमारे बीजे नहीं पिसेंगे और फालसे का शरबत हमारा बहुत ही टेस्टी बन कर के तैयार होगा। बस इसमें यही करना है बार बार एक मिनट के लिए मिक्सर चलाना है, फिर बंद कर देना है, चलाना है, फिर बंद कर देना। लगातार मिक्सर को नहीं चलाना। अगर हम लगातार मिक्सर चलाएँगे तो बीजे सारे हमारे पिस जाएँगे और जो मेरा शरबत का टेस्ट है वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। देखिए हमारा शरबत बन करके तैयार हो गया है और कितना अच्छा देखिए बना हुआ है गाढ़ा गाढ़ा। अब इसमें जो है बीजे देखिए, सारे बीजे आपको समूचे आपको दिखाई पड़ेंगे, पिसे नहीं हैं। देखिए छोटे छोटे बीज होते हैं, सारे बीजे ऐसे ही हैं। अब इसमें आवश्यकता के अनुसार एक ग्लास के करीब और पानी हम डाल देंगे, क्योंकि ये गाढ़ा बहुत है अभी। और इसमें हमने एक चम्मच के करीब काला नमक डाल दिया है। काला नमक डाल देने से हमारे शरबत का टेस्ट और बढ़ जाता है। और एक गिलास पानी हमने ऊपर से और डाल दिया है। अब ढक्कन बंद करके फिर इसी तरह से एक मिनट चलाएंगे मिक्सर को और बंद कर देंगे। एक मिनट के लिए चलाएंगे और बंद कर देंगे। अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और ये देखिए हमारा फालसे का शरबत बन करके फर्स्ट क्लास तैयार है। ये गर्मी में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। देखिए बीजे एक भी नहीं पिसे हैं, सारे बीजे समूचे ही हैं अभी देखिए।
अब हम क्या करेंगे, एक बाउल ले लेंगे, उसके ऊपर हम एक छन्नी रख लेंगे और जो हमने ये शरबत बनाया है, इस शरबत को धीरे धीरे हम इस छन्नी पे डाल देंगे और चम्मच से चलाते रहेंगे। चम्मच से चलाते रहेंगे तो शरबत हमारा नीचे चला जाएगा और जो पल्प्स हैं, बीजे हैं, ये सब छन्नी में ऊपर रह जाएँगे। गर्मी में बहुत फ़ायदेमंद होता है फालसे का शरबत और बहुत ही टेस्टी होता है। फालसे का स्वाद जो होता है वो खट्टा मीठा होता है। हल्की सी जब चीनी और हल्का सा काला नमक डाल देते हैं तो इसका स्वाद बहुत बढ़ जाता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस प्रकार से अगर आप बनाएँगे तो बच्चे भी पिएँगे, बड़े भी पिएँगे और कोल्ड ड्रिंक देने की बजाय आप इस तरह से फालसे का शरबत बनाइए, अपने बच्चों को दीजिए, ये बहुत फ़ायदा करता है। बच्चे, बच्चों के लिए भी, बड़ों के लिए भी, सभी लोगों को गर्मी में फालसे का शरबत पीना चाहिए। और इसी मौसम में, इसी सीज़न में फालसे हमारे आते हैं और बहुत मार्केट में इस समय दिखाई पड़ रहे हैं, तो आप लोग भी इसी प्रकार से बनाइएगा। देखिए हमारा शरबत नीचे हो गया है और जो इसके बीजे हैं, पल्प्स हैं, वो सब हमारी छन्नी में रह गए हैं। और देखिए एक भी बीजा इसका हमारा पिसा नहीं है। अगर आप धीरे धीरे मिक्सर चला के बंद करेंगे, चला के बंद करेंगे तो बीजे नहीं पिसेंगे। अब इसको हम जिस बर्तन में हमको पीना है उस बर्तन में हम निकाल लेते हैं। हमने देखिए ये मग ले लिया है, इसमें अब हम निकालते हैं। दो जगह हमने निकाल लिया है क्योंकि हमने दो ग्लास के करीब ही बनाया था। अब इसमें हमने ठंडे पानी का इस्तेमाल किया किया था। अगर आपको ज़्यादा ठंडा पीना है तो आप थोड़ा सा इसमें आइस क्यूब और डाल दीजिएगा, बर्फ़ के टुकड़ों को और डाल दीजिएगा तो और ठंडा ठंडा आपका टेस्टी टेस्टी फालसे का शरबत बन करके तैयार हो जाएगा। ठंडा ठंडा शरबत बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा, उनको पिलाइएगा, आप भी पीजिएगा, अपने फैमिली परिवार बच्चों को पिलाइए।